साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Modicare Azadi club में। दोस्तों आज आप लोगों के लिए एक बहुत शानदार वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि टॉपिक है हमारा आज का मोदी केयर का वेल विटामिन सी। दोस्तों ये अभी न्यू लॉन्च हुआ प्रोडक्ट है और इसकी हम लोगों को बहुत ज़रूरत थी, आवश्यकता थी हम लोगों को, क्योंकि हमारे हेल्थ सिस्टम को, हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत आवश्यक प्रोडक्ट है। तो दोस्तों आज आपको इस वीडियो के, इस प्रोडक्ट के बारे में सारी जानकारी दूंगा। अगर आपने मेरे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय पर आ, सारी जानकारी मिलती रहे। इसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर दबा दें। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मोदी केयर के वेल विटामिन सी के बारे में जानकारी आपको देता हूं। तो दोस्तों विटामिन सी, विटामिन सी दोस्तों हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर इसको बात करें तो ये एसॉर्बिक एसिड के नाम से इसको जाना जाता है। और दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ मोदी, मोदी केयर के विटामिन सी के बारे में, तो कंपनी ने ये हमको च्यूएबल टैबलेट्स के रूप में दिया है। विटामिन सी जो होता है दोस्तों ये एक वाटर सॉल्यूबल विटामिन है, इसलिए चूंकि ये एक्सेस मात्रा में होने पे हमारी बॉडी में निकल जाता है और जो विटामिन वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं वो हमारी बॉडी उनको स्टोर नहीं कर पाती है, इसलिए इनकी हमको डेली बेसिस पे आवश्यकता होती है। तो ये हम लोगों को दोस्तों मिलता कैसे है, तमाम तरह के फलों से, वेजिटेबल से, इन चीज़ों से ये हम लोगों को मिलता है और इसकी हमको डेली बेसिस पे ज़रूरत होती है। अगर हम लोग बात करें दोस्तों, एक एडल्ट की हम बात करें तो उसको लगभग 2000 mg की प्रतिदिन की आवश्यकता होती है और इसमें का पूरा भाग अगर हम बात करें दोस्तों तो वो हम लोगों को डेली डाइट से या नहीं मिल पाता है, जिसके लिए हमको ज़रूरत पड़ती है सप्लीमेंट्स की। चूँकि उतनी मात्रा में हम लोग विटामिन सी का सेवन नहीं कर रहे हैं। अगर हमारी बॉडी में ये पर्याप्त मात्रा में नहीं होता है तो कई तरह की हम लोगों को समस्याएं हो पाती हैं। तो हमारी बॉडी में विटामिन सी जो होता है वो क्या-क्या फ़ायदे देता है, तो उसके लिए हम आपको दिखाते हैं विटामिन सी के फ़ायदे।
तो साथियों आइए अब बात करते हैं विटामिन सी के बेनिफिट्स के बारे में। साथियों यह हमारी सेल्स को प्रोटेक्ट करता है और उन्हें फ्री रेडिकल से बचाता है। यह हमारी त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाता है और ड्राई स्किन प्रॉब्लम को भी दूर करता है। दोस्तों कई लोगों ऐसे होते हैं जिनके बॉडी में जब विटामिन सी की कमी हो जाती है तो उनकी स्किन काफ़ी ड्राई होने लगती है और उस पर पपड़ी सी पड़ने लगती है और फटने लगती है, साथ में बहुत छोटे-छोटे कई बार उनमें दाने भी देखने को मिलते हैं। अगर ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो विटामिन सी के लगातार इस्तेमाल से उसमें काफ़ी आराम आपको मिलता है। यह हमारे शरीर के घावों को भरने में बहुत ज़्यादा सहयोग करता है। अगर विटामिन सी की शरीर में कमी होती है तो घावों को भरने में टाइम लगता है। इसके अलावा अगर हम बात करें विटामिन सी की, तो विटामिन सी हमारे शरीर में कैल्शियम और आयरन के अवशोषण में बहुत सहायक होता है। यह शरीर में बढ़े हुए यूरिक एसिड के लेवल को भी कम करने में सहायक होता है। अगर किसी व्यक्ति के यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है या किसी महिला का यूरिक एसिड लेवल बढ़ा हुआ है तो ऐसी दशा में लगातार अगर वो विटामिन सी का सेवन करे और साथ में वो फ्लैक्स ऑयल या ओमेगा थ्री का यूज़ करती है तो ऐसी दशा में उसको यूरिक एसिड को कम करने में बहुत अधिक मदद मिलती है। इसके अलावा अगर बात करें तो यह हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में बहुत अधिक सहायक है, क्योंकि विटामिन सी ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट होता है। इसलिए अगर कोई नियमित रूप से विटामिन सी को यूज़ कर रहा है तो वो ऐसी दशा में बीमार बहुत कम पड़ेगा। विटामिन सी की बात करते हैं तो दोस्तों यह अनेकों प्रकार के इन्फेक्शन से, क्रोनिक बीमारियों से हमारे शरीर को बना बचाता है। इसके अलावा बात करें तो यह ब्लड वेसल्स को सिकुड़ने से बचाता है। जी हाँ, जिससे हाई ब्लड प्रेशर के खतरे को, जो हार्ट पेशेंट होते हैं उनके जाड़ों के समय में उनके साथ में ये प्रॉब्लम अनेक बार देखने को मिलती है कि सुबह टाइम उनको हार्ट अटैक का खतरा रहता है। ऐसी दशा में ये ब्लड वेसल्स को मजबूत करता है, उनकी दीवारों को मजबूत करता है, उनको सिकुड़ने से बचाता है, साथ ही अन्य हृदय रोग के खतरे को भी कम करने में बहुत अहम योगदान देता है। इसी के साथ अगर दोस्तों बात करते हैं तो ये शरीर में कोलेजन को बढ़ाता है, जिससे हृदय धमनियों की दीवारें मजबूत होती हैं, जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है, मसूड़े व दांत स्वस्थ होते हैं। कई बार आप देखेंगे कि मसूड़े कमज़ोर होने लगते हैं, उनसे ब्लड आने लगता है, नीचे की तरफ वो चले जाते हैं। ऐसी दशा में अगर आपको ये लक्षण नज़र आ रहे हैं तो ये भी विटामिन सी की कमी का एक लक्षण है। साथ ही हाइपर पिगमेंटेशन को कम करने में इसके द्वारा मदद मिलती है। हाइपर पिगमेंटेशन जैसे कई बार महिलाओं के चेहरे पे झाइयों की समस्या होती है या त्वचा में कोई ऐसा एरिया जहाँ का स्किन बाकी शरीर के स्किन की तुलना में ज़्यादा डार्क हो जाती है, ऐसी दशा में यदि विटामिन सी का सेवन किया जाए तो वह उस हाईली पिगमेंटेटेड एरिया को धीरे-धीरे बाकी शरीर के स्किन के कलर के जैसा करने में बहुत अहम योगदान देता है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं तो यह बाहरी अनेक प्रकार के इन्फेक्शन से हमारे शरीर को बचाता है। विटामिन सी अगर हम उचित मात्रा में ले रहे हैं तो यह हमारी मेमोरी को, हमारे सोचने की क्षमता को बढ़ाता है। हम जो लोग पढ़ रहे हैं, जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, अगर उनमें विटामिन सी की कमी नहीं है तो उन लोगों को बेहतर है। इसके अलावा वो लोग जो मेमोरी से रिलेटेड काम करते हैं उनको भी विटामिन सी लगातार लेना चाहिए। इसी तरीके से ये बात करें तो शरीर की कोशिकाओं को फ्री रेडिकल से नुकसान पहुंचाने में भी बहुत अहम योगदान इसका हमारे शरीर में देखने को मिलता है।
तो दोस्तों विटामिन सी के अगर हम बात करें कि ये विटामिन सी हम लोगों को इसके अलावा मोदी केयर के सप्लीमेंट्स के अलावा कहाँ से मिलता है, तो हम बात करते हैं ये हमको जो खट्टे रसदार फल होते हैं, जैसे कि अगर बात करें हम अंगूर हुआ, आ, संतरा हुआ, आंवला हुआ। आंवला बहुत विटामिन सी का रिच सोर्स माना जाता है। टमाटर आदि, संतरा, मौसमी, ये जितने खट्टे और रसेदार फल होते हैं इनसे हम लोगों को विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में मिलता है। इसके अलावा अगर बात करें जो बेरीज़ होती हैं, रसभरी हो गई, ब्लूबेरीज हो गई, स्ट्रॉबेरीज हो गई, कीवी हो गए, नारियल पानी हो गया, दोस्तों इनमें भी विटामिन सी पाया जाता है। इसके अलावा पपीता हो गया, जो दूध है, चौलाई है, इनमें भी बंद गोभी, पालक, इनमें विटामिन सी पाया जाता है दोस्तों। तो ये होता क्या है कि हम लोगों को जो डेली की रिक्वायरमेंट मैंने आपको बताया कि 2000 mg की पर डे की रिक्वायरमेंट होती है, इसमें का लगभग आधा या चौथाई के आसपास हम लोगों को इन सारी चीज़ों से आ, मिल जाता है। हमारी जो डेली का हमारी डाइट होती है उससे मिल जाता है, हम लोगों के खान पान से मिल जाता है। लेकिन जो उसके बावजूद उसकी 40 टू 50 परसेंट की हमारी डाइट में कमी रह जाती है, अगर उस आ, कमी को हम लोग पूरा नहीं करेंगे तो हम लोगों के आगे स्वास्थ्य से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसलिए मोदी केयर ने हम लोगों को विटामिन सी अवेलेबल कराया है। दोस्तों अगर मैं इसकी बात करता हूँ, ये बच्चों के लिए रिकमेंडेड नहीं है और डेली आपको एक लेनी है। अगर दोस्तों इसकी बात करते हैं तो वैसे तो आप विटामिन सी अपनी डाइट में किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन जो बेस्ट रहता है वो रहता है अगर आप इसको खाली पेट लेते हैं। हाँ जी, खाना खाने से पहले अगर आप इसको ले रहे हैं तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद है। बेहतर है कि अगर आप मॉर्निंग में इसको खाना खाने से 45 मिनट पहले एक टैबलेट को चुआ ले लें। ये ध्यान रखिएगा, अगर आप इसको पानी की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऑरेंज फ्लेवर इसको दिया गया है। अगर आप इसको ले रहे हैं और बाय the way पानी के साथ ले रहे हैं तो पहले आपको इसको मुंह में चबा लेना है। ऐसा नहीं है कि आप सीधा पानी के साथ इसको अंदर ले लें। तो पहले इसको आप मुंह में लेकर के चबाइए, ऑरेंज फ्लेवर का बेनिफिट उठाइए और देन जो है उसको आपको पानी के साथ या नॉर्मली ये ऐसे ही पानी की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन कुछ लोग इसको लेते हैं। तो ये आ, अगर हम इसकी एमआरपी की बात करते हैं दोस्तों तो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हमको सिक्सटी मिल रही है। अगर आप रोज़ भी एक खा रहे हो तो आप ये मान करके चलिएगा कि तकरीबन आपकी दो महीने की जो डोज है वो पूरी हो जाएगी। अगर आप मोदी केयर में रजिस्टर्ड कंसल्टेंट हैं या आप मोदी केयर के लॉयल्टी कस्टमर हैं दोस्तों, तो यकीन मानिएगा ये आपको बहुत सस्ते रेट में पड़ती है। अप्रॉक्स अगर हम बात करें तो इसकी लॉयल्टी में कीमत बहुत कम हो जाती है, वो आप कितना सस्ता पड़ेगा ये आप मेरा वीडियो है लॉयल्टी प्लान, उसमें आप जान सकते हो। तो अगर हम बात करते हैं दोस्तों कि अगर लॉयल्टी प्लान का कस्टमर कोई है तो उसको डेढ़ सौ रुपये से ऊपर महीने का एवरेज नहीं आएगा, यानी तीन सौ रुपये से ऊपर उसकी कॉस्टिंग दो महीने की नहीं जाती है। तो इसको आपको डेली एक ही टैबलेट टैबलेट लेना है, इसको आवश्यकता से अधिक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक्सेस मात्रा अगर आप अपनी बॉडी को दे रहे हो तो भी बॉडी आपकी उसको ले नहीं पाएगी, एक्सेस मात्रा को आपकी किडनी यूरिन के थ्रू बाहर निकाल देती हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और मेरे वीडियो को अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपनी पूरी टीम को ये वीडियो शेयर करें ताकि उनकी नॉलेज बढ़ सके और वो अपनी सेल को, अपने बिजनेस को बढ़ा सके। Thank you very much.